आज recipe Room में बनाएँगे वो डिश जो आपने सोचा ही नहीं होगा। आलू को ही हम मशरूम का शेप देंगे। सुबह की भाग दौड़ में हम सभी चाहते हैं कि एक झटपट बनने वाली हेल्दी टेस्टी नाश्ता जो बच्चे बड़े सभी को पसंद आए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से निवेदन है कि यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। recipe Room में आपका स्वागत करते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले सबसे हम दो बॉयल आलू ले लेंगे, उसको अच्छे से मीस देंगे, अच्छे से बारीक बारीक कर देना, एक भी टुकड़ा उसमें नहीं रहना चाहिए, इतने अच्छे से मिलना है कि आटे जैसा हमको गूंद देना है। फिर दो चम्मच के करीब बड़ा वाला चम्मच लेना है, कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। आपके पास ये यदि कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप मैदा भी ले सकती हैं, और चावल का आटा इसमें नहीं डालना है, चाहे तो मैदा डाल सकती हैं या नहीं तो कॉर्नफ्लोर डाल सकती हैं। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है और यदि इसमें लगेगा थोड़ा सा पानी तो हम पानी भी डालेंगे और अच्छे से आटे जैसे गूंदते हैं उससे थोड़ा टाइट करके हमें गूंद लेना है। उसको अच्छे से मिक्स करना है, बहुत अच्छे से, आटे से भी ज़्यादा हमें गूंदना पड़ेगा इसको, तभी ये अच्छे से बनेगा। हाँ, ये देखिए हमारा अच्छे से गूंद के तैयार हो गया है। इसी बीच में हम एक कढ़ाई में एक जग के करीब एक लीटर, डेढ़ लीटर के करीब पानी डालेंगे और उसको अच्छे से हम बॉयल होने के लिए रख देंगे। थोड़ी सी आटे का लोई लेंगे और उसको पेड़े का आकार देंगे थोड़ा। फिर उसके ऊपर हम एक बोतल है, कोई भी चीज़ का ले सकती हैं आप, हम कोल्ड ड्रिंक्स का ले रहे हैं, और उसको बीच से ऐसे ही दबा देना है, हल्के हाथों से दबा देना। यदि आपका चिपक रहा हो तो उसमें थोड़ा सा तेल लगा सकती हैं आपकी, ताकि निकालने में आसानी हो। तो इसको हम फिर दूसरा भी लोई देखिए हम कैसे बना रहे हैं, ध्यान आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से साइज डाल सकती हैं, इसमें कुछ नहीं है कि बड़ा बने छोटा बने, आपको जो अच्छा लगे आप वो बनाइए। ऐसे ही पेड़े का आकार देना है थोड़ा और उसको ऊपर से थोड़ा धीरे धीरे प्रेस कर देना है। ऐसे ही करके हम सारे इकट्ठे बना लेंगे और एक साइड में थोड़ी देर के लिए रख देंगे। और इधर हमारा पानी भी बॉयल हो रहा है। अब मैं जब तक कि ये अच्छे से ना बॉयल हो जाए तो इसमें हमको नहीं डालना है, नहीं तो ये अंदर चिपक जाएगा। बहुत अच्छे से बॉयल हो गया है। अब मैं एक एक करके इसमें चारों साइड से फैला के डालूँगी कि ताकि ये चिपके ना एक दूसरे से। इसको हमें मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है।
अब हम इसमें थोड़ी सी नमक डालेंगे। नमक भी कम ही डालना है, आधा चम्मच के करीब डाल दीजिए। अब हम इसको अच्छे से पकाएँगे। जब ये अच्छे से पक जाएगा तो ये सारे पीस जो है ना ऊपर अपने आप आ जाएगा। अब ये हमारा पक गया है अच्छे से। इसी बीच में हम एक कटोरी में पानी लेंगे और इसमें आइस डालेंगे। यदि आपके पास आइस नहीं है तो ठंडा पानी भी आप डाल सकती हैं। एक एक पीस को बहुत ध्यान से निकाल कर ठंडे पानी में हम डालेंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो इधर हम पैन गरम होने के लिए रख देंगे और इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। जब ये भी बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा तो थोड़ी सी कटी हुई प्याज डालेंगे। हाँ, एक चीज़ तो मैं आपको बताना भूल गई थी, जब आप आलू बॉयल करेंगी तो 80 परसेंट ही आपको बॉयल करना है। अब हम प्याज को एक दो बार चला लेंगे। जब एक साइड में इसको हम कर देंगे, अब कटी हुई शिमला मिर्च है उसको हम डालेंगे इसमें और उसको भी दो तीन बार चलाएँगे। इसी के साथ हरी मिर्च भी मिक्स कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं है कि पहले डालना बाद में, शिमला मिर्च हरी मिर्च साथ में डाल देंगे हम। एक दो बार इसको चला लेंगे। फिर हम अदरक कद्दूकस करके रखे थे थोड़ी सी, उसको डालेंगे। फिर एक साइड में लहसुन डाल देंगे, चार पांच कली डाल देंगे उसमें, इससे भी टेस्ट अच्छा आएगा। तो सारे को हम अच्छे से मिक्स करके चला लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है, दो चार बार इसको चलाना है और आधी चम्मच से भी कम नमक डालना है इसमें और एक चम्मच के करीब मीडियम साइज का चम्मच लेना है और चीनी डाल देना है इसमें, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। सबको मिक्स करके अच्छे से चलाएंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। आपके पास यदि कश्मीरी लाल मिर्च है तो वो आप डाल सकती हैं, उससे कलर भी बहुत अच्छा आएगा। मैं इसमें लाल मिर्च का ही पाउडर डाल रही हूँ। अब हम इसमें थोड़ी सी सोया सॉस डालेंगे, फिर टमाटो केचप डालेंगे। टमाटो केचप जो डालेंगे वो करीब बड़ा वाला चम्मच के करीब एक चम्मच के करीब डालेंगे। सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जिन बच्चों को नूडल्स, मैक्रोनी, पास्ता खाना पसंद है उन्हें बेहद पसंद आएगा। बहुत ही अमेजिंग नाश्ता है। अब ये हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें सारे पीसेस को डाल देंगे और बहुत ध्यान से हल्के हाथों से चलाते जाएंगे। गैस को कर देंगे बंद। इसको प्लेट में निकाल के करेंगे सर्व। देखिए कितना बढ़िया और अमेजिंग नाश्ता है। बच्चे बड़े कोई भी खाने से कभी भी मना नहीं करेंगे। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर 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 करें। इस चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करने की कंजूसी ना करें। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।